अगर आप weight loss करना चाहते हैं पर यह समझ में नहीं आ रहा है कि अपनी जर्नी कैसे स्टार्ट करें, क्योंकि weight loss करना अपने आप में एक जर्नी है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज मैं पांच पॉइंट ऐसे बताने वाला हूं जिससे आप अपनी weight loss journey शुरू कर सकते हैं। Welcome to Tulsi Ayurveda, I am doctor Ankit Agarwal. आज मैं आपको पांच पॉइंट ऐसे बताने वाला हूं जिससे आप अपनी weight loss journey शुरू करना चाहते हैं। हर कोई weight loss करना चाहता है पर यह समझ में नहीं आ रहा है कि शुरू कहां से करें और कैसे अपने आप को मोटिवेटेड रखें weight loss करने के लिए। Weight loss अपने आप में एक बहुत बड़ी सी चीज़ है, पर इसके बहुत ईजी सॉल्यूशंस है। इसको सिर्फ इतना बड़ा बनाया हुआ है, पर अगर आप इसको बहुत ईजिली और एक प्लान वे में करते हैं तो आप ईजिली अपने आप weight loss कर सकते हैं। सबसे पहला point, experiment with your routine. बहुत बार ऐसा देखा गया है कि आप अपने किसी फ्रेंड को, अपने कलीग को देखते हैं कि वो योगा कर रहे हैं तो उससे weight loss होगा, वो साइकिलिंग कर रहे हैं weight loss होगा, आप कुछ भी ज्वाइन कर लेते हैं। बट I would suggest आप सब कुछ ट्राई करें। एक हफ्ते के लिए आप सब कुछ ट्राई करें। आप योगा करें, आप साइकिलिंग करें, आप डांसिंग करें, आप जुम्बा करें, आप जो हो सकता है सब ट्राई करें, क्योंकि हर किसी का प्रेफरेंस और हर किसी की हॉबी, हर किसी का टेस्ट अलग होता है। आपको हो सकता है मैं बोलूँ कि आप साइकिलिंग करें दस किलोमीटर के लिए और आप दो किलोमीटर बाद बोर हो जाएं, आपको लगे आप क्या करना है। बट इससे बेटर है आप सारी चीज़ें ट्राई करें, एक्सपेरिमेंट करें, आपको जो चीज़ अच्छी लग रही है आप उसको फॉलो करना शुरू करें। Second point, plan your diet. बहुत लोग अपनी डाइट को सीधा स्ट्रिक्ट डाइट से शुरू कर देते हैं और ये लगता है कि अब हम सब कुछ छोड़ देंगे, जंक फूड नहीं खाएंगे, सब सब बंद कर देते हैं। बट अपनी डाइट को एकदम से आप स्ट्रिक्ट डाइट मत करिए और करना भी नहीं चाहिए। आप सबसे पहले अपनी डाइट को रिस्ट्रिक्ट डाइट बनाइए। अपनी डाइट को थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड रखें। अगर आप जंक फूड खाते हैं थोड़ा कम कर दीजिए, उसको कट कर दीजिए। अगर आप ऑयली फूड ज़्यादा खा रहे हैं उसको कम कर दीजिए। खाना जितना भी खा रहे हैं उसकी क्वांटिटी को कम कर दीजिए। अपने जो आप मंचिंग कर रहे हैं उस मंचिंग को हेल्दी मंचिंग से रिप्लेस कर दीजिए, जिसमें आप खाकरा, पीनट, ड्राई फ्रूट्स, पोहा, इस टाइप की कुछ हेल्दी चीज़ें आप ले सकते हैं जो बॉडी के लिए बेनिफिशियल हैं। प्लस आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट या एक्स्ट्रा मंचिंग जो क्रेविंग होती है उसको भी किल कर सकता है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट और एक गोल्डन पॉइंट है, कंसिस्टेंसी। अब आपके पास प्लान आ चुका है, आपने सबसे पहले अपनी एक्सरसाइज डिसाइड कर लिया, आपने एक्सपेरिमेंट करा है पूरे एक हफ्ते की, अब आपको डेली रूटीन में करना क्या है। उसके बाद आपने डिसाइड करा आपको डाइट कैसे फॉलो करनी है। अब आपको इसको कंटिन्यूसली फॉलो करना है। इसको ऐसे नहीं कि आपने कोई एक्सरसाइज स्टार्ट करी, चार घंटे करी, एक दिन जाके और तीन चार दिन छुट्टी कर दी। नहीं, इससे बेटर है आप डेली एक घंटा करें, स्टार्ट विद समथिंग, डेली उसको करें, कंसिस्टेंट रहें, तभी आपको उसके रिजल्ट्स मिलेंगे। क्योंकि आपने जो अपनी बॉडी को डेवलप किया है जंक फूड से, अनहेल्दी फूड से, और जो आपने वेट गेन किया है उसको भी बनने में बहुत टाइम लगा है, तो उसको रिड्यूस करने में आपको टाइम लगेगा। तो consistency is very important. Fourth point is start with small things.
छोटी छोटी चीज़ें करें। आप ये मत सोचिए एकदम से आपको बहुत सारे चेंजेस करने हैं, एक ही दिन में आपको बहुत सारी एक्सरसाइज करनी है और चार पाँच घंटे एक दिन एक्सरसाइज करी और आपको लगता है कि आज मैं जाके देखता हूँ कि वेट कितना हुआ है, बट नहीं, आप छोटी छोटी सी चीज़ें करिए। आप स्टार्टिंग में 15 मिनट्स एक्सरसाइज करिए, घर में योगा करिए, आप थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करिए, अपने आप को रूटीन में लाइए, जल्दी उठना शुरू करिए, बहुत थोड़े से चेंजेस करें, एकदम बड़े चेंजेस पे मत जाइए। Now the fifth major point, keep yourself motivated. Now you have the plan, आपके पास एक पूरा प्लान बन चुका है कि कैसे आपको अपनी weight loss journey स्टार्ट करनी है, बट इस चीज़ पे आपको स्टिक रहना है और मोटिवेटेड रहना है कि आपको इसको कंटिन्यूसली फॉलो करना है विदाउट एनी ब्रेक। तभी आपको अपनी बॉडी में रिजल्ट्स दिखेंगे, तभी आपको चेंजेस नजर आएंगे। और अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए आप अपनी फोटोज़ ले सकते हैं, आप इनिशियल फोटोज़ लीजिए, हर मंथ में आप अपनी फोटोज़ लीजिए, डेली अपनी फोटोज़ लीजिए, चेक करें कि कैसे कितने चेंजेस आप में आ रहे हैं। एक स्टेबल पॉइंट आ सकता है इसमें जहां पे weight loss होना बंद हो जाएगा, बट उस टाइम भी आपको अपने आप को मोटिवेटेड रखना है इसी चीज़ के लिए कि नहीं, इसको continuously I have to do it, इस मेरे को ये करना है, लगातार करना है, तभी आप ये जर्नी को कंप्लीट कर सकते हैं और अपने आप में हेल्दी फील कर सकते हैं। जैसे आप ये चीज़ें फॉलो करने लगेंगे, आप एक्सरसाइज करेंगे, आप डाइट फॉलो करेंगे, आपको अपनी बॉडी में बहुत चेंजेस, बहुत पॉजिटिव चेंजेस नजर आएंगे। आप अपने आप को हेल्दी फील करेंगे, आप एनर्जेटिक फील करेंगे, आपकी वर्क एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, आपकी कोई डिजीज कंडीशन है उसमें बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट आपको मिलने लगेंगे। तो दिस इज अ जर्नी जो आपको फॉलो करनी है। These are the major points जो आप अगर फॉलो करेंगे तो you will surely lose your weights and have a very great body. And the other thing, मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बोलना चाहता हूं, एक एज अ नोट, आपकी बॉडी की जो भी शेप है, जो भी साइज है, just appreciate yourself, just carry yourself beautifully. आप जैसे भी हैं, जो भी हैं, जैसे भी दिखते हैं, आप बहुत अच्छे हैं, बहुत सुंदर हैं। अपने आप को बस फिट रखने की कोशिश करें। उस चीज़ में अपने आप को डीमोटिवेट मत करें कि मैं कैसा दिखता हूं या मैं कैसी दिखती हूं। अपने आप को फिट रखें, हेल्दी रखें, and that's an important point. Thank you so much.